सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हर एक competitive exams में पूछा जाता है। अगर आप किसी भी competitive exams के लिए प्रेपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, तो अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें।
आधुनिक युग अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का युग है। कोई भी राष्ट्र चाहे जितना भी शक्तिशाली हो जाए, पर वह अकेला नहीं रह सकता। इस युग में कई अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां और सहयोग के तरीके विकसित किए गए हैं, जिन्हें हम अंतर्राष्ट्रीय संगठन कहते हैं। संयुक्त राष्ट्र उनमें से एक है। संयुक्त राष्ट्र को शॉर्ट फॉर्म में UN भी कहा जाता है।
United Nation बीसवीं सदी में राज्य के संगठनों के माध्यम से बेहतर दुनिया के लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रमुख प्रयास है। United Nation को ये नाम यूएसए के प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने दिया। 26 जून 1945 को सैन फ्रांसिस्को में UN के चार्टर को 50 देशों द्वारा साइन किया गया। पोलैंड उस कॉन्फ्रेंस में नहीं था, मगर बाद में उसने इसे साइन कर दिया और इनकी गिनती 51 हो गई। UN आधिकारिक तौर पर 24 अक्टूबर 1945 को अस्तित्व में आया। संयुक्त राष्ट्र दिवस प्रत्येक वर्ष 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। UN के एक सौ तिरानवे मेंबर्स देश हैं।
तो आइए अब बात कर लेते हैं UN के उद्देश्यों के बारे में। यूएनए का सबसे पहला उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना, राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक स्थिति स्थापित करना। यूएनए का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है राष्ट्रों के बीच मित्रतापूर्ण संबंधों का निर्माण करना। और तीसरा उद्देश्य है आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और मानवीय समस्याओं का हल करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को विकसित करना। UN का चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ही सेक्रेटरी जनरल ऑफ UN होता है। वर्तमान समय में एंटोनियो गुटेरेस UN के जनरल सेक्रेटरी हैं, जिन्होंने अपना पद 1 जनवरी 2017 को ग्रहण किया था और वह नौवें महासचिव हैं। महासचिव की नियुक्ति सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा द्वारा की जाती है। महासचिव का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है, जिसे बढ़ाया भी जा सकता है। अब बात करेंगे UN के चार्टर के बारे में। UN के चार्टर को 19 चैप्टर और 111 आर्टिकल में बांटा गया है। UN का चार्टर सदस्य राज्यों के अधिकारों और दायित्वों को निर्धारित करता है और संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख अंगों की स्थापना और उनके प्रोसीजर के बारे में बताता है।
तो आइए बात कर लेते हैं UN के प्रमुख अंगों के बारे में। Article seven of UN charter UN के मेन अंगों को स्थापित करने के बारे में बताता है। ये अंग हैं जनरल असेंबली, जिसे मुख्य अंग भी कहा जाता है, Security Council, Economic and Social Council, the Trusteeship Council, the International Court of Justice, the Secretariat. इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र के परिवार में अन्य कार्यक्रम, फंड्स और एजेंसी भी शामिल हैं, जैसे कि World Food Programme, International Labour Organization, the International Monetary Fund. अब बात करेंगे UN की ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में। UN की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? तो UN की छः ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। इसमें Arabic, Chinese, English, French, Russian और स्पेनिश इसकी आधिकारिक लैंग्वेजेस हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं UN को फंड कहाँ से मिलता है। तो UN को फंड मेंबर स्टेट के असेस्ड कंट्रीब्यूशन के माध्यम से मिलता है। इसके अलावा मेंबर स्टेट वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन भी करते हैं। असेस्ड कंट्रीब्यूशन मेंबर देश के विश्व अर्थव्यवस्था में हिस्से और भुगतान करने की क्षमता से निर्धारित होता है।
So friends, thank you for watching this video. अब हमने कुछ क्वेश्चन दिए हैं जिसके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मोर वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल के आइकन को प्रेस ज़रूर करें। Thank you.